अले व्रीवर्ण वेलकम तो सरोज मिश्राज यूटीब चैनल में यूटीब चैनल पर अपसे भी कब बहुत-बहुत स्वागत हैं एसिस्टेंट प्रफिसर रिकूटमेंट अडवर्टीजमेंट रिलीज हुई हैं गौर्मेंट कॉलेज से यहां पर बता दूं कि अभी कई सारे जगे से अलग-अलग स्टेट से वेकेंसी आ रही हैं गौर्मेंट उनिवर्शिटी से स्टेट उनिवर्शिटी से तो चैनल पर बने रहे मेरे जो भी लेटेस्ट अप्डेट आती है आपको मेरे लेटेस्ट वीडियों में मिल जाएंग पर्मानेंट पोस्ट है जो नोटिफिकेशन विग्यापन एडवर्टीजमेंट हम कवर करने वाले पर्मानेंट पोस्ट है अफकोर्स गौर्मेंट युनिवर्सिटी से हैं एटी थाउजन स्टार्टिंग सालरी रहेगी एप्ले फिप्रम वाल स्टेट कुछ कैंडिडेट ऐसा कहते हैं कि या सेट है तो नहीं हो रही है सेलेक्शन हैसे कैंडिडेट अट लीस्ट पीर रिवीवड जर्नल में पब्लिश होने के लिए कुछ आर्टिकल्स लिख सकते है अगर वो peer reviewed journal में publish हो जाते हैं या UGC listed जो journals है उन में publish हो जाते हैं तो आपकी जो API score है वो बढ़ जाती है और selection के chances भी बढ़ते हैं तो चरी आगे बढ़ते हैं फिलहाल जो advertisement आई हैं वो cover कर लेते हैं कहां से हैं क्या क्या subject हैं और fee etc की details Online applications are invited from the eligible person for the post of assistant professor in academic pay level 10 in the following subjects सबसे पहले जब आप apply करेंगे तो category जरूर चेक किया करें अगर जेनरल लिखा है तभी सभी apply कर सकते हैं अगर जैसे SC लिखा है या BCB लिखा है तो मतलब यह थास category के लिए रिजॉर्ड है तो सभी apply नहीं कर सकते हैं तो apply करने के पहले चेक करें यूर लिखा है जैसे फार्मासिटिकल में फार्मासिटिक्स फार्मा कोगनौसी वाले अप्लाई कर सकते हैं लाव में बिजनेस लाव साइबर लाव कंस्टिटिशन और इंटरनाशनल लाव जो स्पेशलाइजिशन ए शवर देखें इन आचरीड जो रिलीज रिलीज भी रुए गुरु गराम व यूनिवर्मानसिट्यूँ से रिलीज होई यह स्टेट गर्में युनिवसिटी है स्टेट च्ट्रल शूव इनिवर्मेंट चंग्स स्टेट उनिवेसिटी की फंडिंग. इस पर्म पोस्ट नेङरंनेट पमेंन्न जाब. इसमें अ मने पहले Cotton wash ए ए उलाइन अप्लाइक करना है और ज्में दिदग आप ोटो कौपी लगहें करनेनेट 05 अटेच करके डिप्टी रेजिस्टर गुरुग्राम उनिवेसिटी गुरुग्राम में भी एड्रेस दिया हुआ इसमें पहुंच जाना चाहिए 17th August 2024 तो ध्यान रखना है online and offline दोनों मोड में अपलाई करना है सब्जेक्ट बहुत ज्यादा नहीं है बड़ ठीक है लॉक के लिए है फिजिक्स केमेस्ट्री माट्स कम्प्यूटर कम्यूनिकेशन स्किल एकनोमिक्स और वेकेंसी राती उनकी अपडेट के लिए आप मेरे चैनल पर बने रहे है क्वालिफिकेशन की जो डीटेल से वह इसी 55% या वह मार्क्स होना चाहिए गुड अकैडमिक रेकॉर्ड कैंडिदेट्स फिफ फिफ्टी पर्सेंट अवह मार्क्स इनमे और मसी और ल्लम इन रेलिवेंस अब्जेक्ट एंद पी एच्डी डिग्री तो पी एच्डी नहीं है तो नेट वाले तो एप्लाई कर सकते ज अब जानते एप्लाई स्कूर उसके बेसिस पर इंटर्व्य के लिए शॉट लिस्ट करते हैं एक डमी क्वालिफिकेशन के बेसिस पर यहां पर ऐसा नहीं है रिटेंट टेस्ट होना होगा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इन्होंने कहां मेंचन कर रखा दिख भी नहीं करना चाहते हैं एलिजिबिलिटी कंडिशन इंक्लूडिंग क्वालिफिकेशन एन पर फार्मसेटिकल के लिए फीजियो थेरपी के लिए मैनेजमेंट के लिए सभी के लिए अलग अलग है जैसे कि मैनेजमेंट के लिए आप देखेंगे कि नेट सेट वगर नहीं मांगा जा रहा है बैशलर डिग्री एन डिसिप्रिन बिजनेस अबिनिस्टेशन या पीजी डीम या सी ए आइसी डवी या एम को फर्स्ट क्लास के साथ या एक्यूवेलेंट एंड टू एर एक्स्पीजेंस है तो अफ्टर एक्वारिंग मास्टर डिग्री तो बैनेजमेंट से कि जो सब्जेक्ट हैं लौ फिजिक्स केमेस्ट्री मैस एकोनोमिक सेंड कम्यूनिकेशन स्किल पेज नंबर 11 पर आपको देखना है मास्टर डिग्री 55% या अब माक्स के साथ नेट होना चाहिए या फिर पीजडी होनी चाहिए या फिर एक और अभी आड किया काफी दिनो इस एक जगा फिर मास्टर डिग्री में तो आप विदाउट नेट से पीजडी अप्लाई कर सकते हैं तो इंजिनिरिंग सब्जेक्ट के लिए इसा नहीं रहता है only eligible and test qualified applicants will be considered for shortlisting and of presentation and interview तो रिटेन टेस्ट तो एक qualify करना ही होगा रिटेन टेस्ट जब आप qualify कर लेंगे फिर यह जो है यह API score वागर यह सब calculate करके फिर इंटर्व्यू के लिए बुलाएंगे तो इनका थोड़ा selection criteria अलग है अब इसमें application process अल्रेडी शुरू हो चुकी है तो यह गुर्यूग्राम university है state university है हरियार्णा में job search careers में भी देख लेते हैं मैंने देखा नहीं अभी तक मुझे click here to apply online for the post of assistant professor click here to download यह तो अलग है यह चेक कर लेते हैं सबसे उपर जो है advertisement मैं आप मैं आपको बताती हूँ advertisement जो है नीचे थोड़ा scrolled on आप करेंगे तो recruitment एक section है यह recruitment section है recruitment section में advertisement दी हुई है recruitment view more पे आप click कर लें इक बार तो view more पे आप जैसे click करते हैं view more पे जैसे आप click करेंगे तो advertisement आती है view more पे click करने से तो online application portal आ जाता है इस पे क्या करना है recruitment section में आपको मिल जाएगे advertisement इसे में मिल जाएगे तो यह advertisement सामने आ जाती है और online application के लिए अलग से portal है तो official website की link के लिए या तो आप Wikipedia को चेक कर लें या फिर इस YouTube वीडियो के description box को नीचे तक scroll down करके चेक करें लिंक आपको मिल जाएगी और भी opportunity जहां से भी आती है तो उसकी update आपको मेरे YouTube चैनल पर लगबख same day या जल्दी update आपको मिल जाया करेंगी जैसे notification नहीं आती है कई सारे advertisement अभी release होने वाले और भी जगेर से